हेलो नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग दो वर्ग तीन को लेकर के लेटेस्ट अपडेट है उस पर चर्चा करने वाला हूं। उसी के साथ साथ आपका सबसे बड़ा अपडेट है, पच्चीस हज़ार अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति रद्द होने वाली है। यानी कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, क्लियर है आपका, पच्चीस हज़ार अतिथि शिक्षकों की जाएगी नौकरी, सरकार के पास फंड नहीं है, वर्ग दो वर्ग तीन का कब आएगा नोटिफिकेशन, तो ये इस पर हम चर्चा करने वाले हैं। ये बिल्कुल आपका कंप्लीट न्यूज़ में लेकर के आया हूँ, सभी साथी अंत तक बने रहना। और मैं एंड में आपको फैक्ट के साथ बताने वाला हूँ कि अब आपका वर्ग दो वर्ग तीन का नोटिफिकेशन और डिले होने वाला है। ये बिल्कुल रियल न्यूज़ है और आप एंड तक बने रहिएगा, ठीक है। तो देखिए, आपको मैं सबसे पहले बता दूँ आपका नोट अतिथि शिक्षकों के लिए, तो अतिथि शिक्षकों के लिए क्या अपडेट है। देखिए, सरकारी स्कूलों में पच्चीस हज़ार अतिथि शिक्षकों की नौकरी पर छाया संकट, ये बिल्कुल सही है। सत्र बीतने के चालीस दिन बाद भी नहीं हो पाई नियुक्ति। अब ये रीज़न क्या है उसको मैं आपको बताता हूँ पहले। तो देखिए, यहाँ पर जो पच्चीस हज़ार अतिथि शिक्षक हैं उन पर सबसे बड़ा संकट छाया हुआ है, जिन्होंने तीस परसेंट रिजल्ट नहीं दिया उनको हटाया जाएगा। तेरह हज़ार ऐसे शिक्षक हैं जिनकी स्कूल का रिजल्ट तीस परसेंट से भी कम रहा, ठीक है। इसके बाद दूसरा, उच्च पद प्रभार की प्रक्रिया में करीब एक हज़ार अतिथि शिक्षकों को बाहर किया जा सकता है, दूसरा ये सबसे बड़ा रीज़न है, ठीक है। तीसरा क्या है आपका, शिक्षकों के ट्रांसफ़र शुरू होने होंगे तो करीब आपका तीन हज़ार अतिथि शिक्षकों पर संकट आएगा। वर्ग एक शिक्षक भर्ती होते ही करीब आठ हज़ार अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति पर खतरा हुआ है, यानी कि आपका पच्चीस हज़ार टोटल आपका ऐसे अतिथि शिक्षक हैं जिनकी नियुक्ति पर खतरा है और उनको नियुक्ति से बाहर किया जा सकता है। अब इसको लेकर के क्या बोला जा रहा है ये भी आप देख लीजिएगा। देखिए, जो हमारे अरुण गिरी गोस्वामी जी हैं, प्रदेश महामंत्री अतिथि शिक्षक संघ के, उन्होंने क्या बोला है, चालीस परसेंट से ज़्यादा अतिथि शिक्षकों ने तीन या चार महीने ही पढ़ाया है। स्थायी शिक्षकों और अतिथि शिक्षकों के परीक्षा परिणाम की समीक्षा हो उसके बाद ही किसी तरह की कार्रवाई की जाए। ये तो उन्होंने बोला है कि जो तीन चार जो पॉइंट मैंने आपको ऊपर बताए हैं वो आपके इन्होंने बोले हैं, ठीक है। अब इसके बाद आपका चालीस फीसदी चालीस फीसदी से कम रिजल्ट वाले स्कूलों के शिक्षकों और प्राचार्यों पर नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। अतिथि शिक्षकों के संबंध में पहले से प्रावधान है कि तीस परसेंट से कम रिजल्ट आने पर उन्हें दोबारा नहीं रखा जाए। ये के के द्विवेदी ने बोला है, डायरेक्टर हैं लोक शिक्षण संचालनालय के। तो ये आपका जो अतिथि शिक्षक हैं उनको लेकर के अपडेट है। मैं इसको टेलीग्राम पर डाल दूंगा, आप वहां से पढ़ लीजिएगा, टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में। अब इसके बाद जो सबसे महत्वपूर्ण न्यूज़ है आपका वो आप यहाँ पर देख पाएंगे।
सबसे महत्वपूर्ण आपको जिस बात का इंतजार है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अब देखिए इंतजार किस बात का है, ई एस बी आपको पता ही होगा, ई एस बी का कैलेंडर अपडेट हुआ था, मैंने आपको दो बार बताया था, दो बार अपडेट हुआ था। अब देखिए उसमें जो सबसे महत्वपूर्ण था आपका परीक्षाओं को लेके, तो जुलाई में जो भर्ती परीक्षाएं थी उनमें से देखिए आप यहाँ पर देखेंगे महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता एंट्रेंस एग्जाम के लिए आपका नोटिफिकेशन आ गया है और इसकी परीक्षा भी आपका 28 से 30 अगस्त में होने वाली है। ये आपको पता है, ये बिल्कुल सही है। लेकिन मैं आपको जो मेन न्यूज़ है आप पूरा पढ़ लीजिएगा, स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं, मैं आपको टेलीग्राम पर डाल दूंगा। लेकिन जो मेन चीज़ है आपकी, मैं कम समय लूँगा आपका, जो मेन चीज़ आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, देखिए जुलाई में दो एंट्रेंस एग्जाम शामिल किए गए थे, आपको पता भी है। इनके लिए अभी तक नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है। इसके अलावा अगस्त में दो भर्ती परीक्षाएं कराने का शेड्यूल जारी किया गया था, अब तक ये भर्ती भी नहीं निकाली गई है। अब ये भर्ती परीक्षाएं अगस्त में नहीं हो सकेंगी। अब देखिए अभी आपका जुलाई चल रहा है, तो जो एंट्रेंस एग्जाम का जो नोटिफिकेशन आना था अब वो आपका अगस्त में भी परीक्षा नहीं होने वाला है, यानी कि आपका अगस्त में नोटिफिकेशन आ सकता है, परीक्षा आपकी सितंबर में होगी। अब ये आपको, आप इतना अनुमान लगाइएगा, जब ये एंट्रेंस एग्जाम लेने में इतना डिले कर रहे हैं तो ये रिक्रूटमेंट कराने में कितना डिले करेंगे, क्योंकि इनके पास फंड नहीं है, इनका खजाना खाली हो चुका है। ये फैक्ट है, आप इसको आ, माने या ना माने, ये सच्चाई है कि एमपी गवर्नमेंट के पास अब फंड नहीं है, खजाना उनका खाली है, तो वो नहीं चाहते कि कोई परमानेंट टीचर रख के और उनको इतना सैलरी दिया जाए जिससे उनका खजाना और खाली हो। ये तभी तो इतने बड़े पैमाने पर गेस्ट टीचरों को रख रहे हैं। आप इतना भी कॉमन सेंस लगाएंगे तो आप खुद से अनुमान लगाएंगे कि सत्तर हज़ार गेस्ट टीचरों को रखा जा रहा है ऑल ओवर मध्य प्रदेश में, यानी कि जहाँ जहाँ टीचर की कमी है उसको फुलफिल किया जा रहा है ये गेस्ट के माध्यम से। और गेस्ट को रखने के बाद ये चीज़ों को और डिले करते जाएंगे, क्योंकि इनके दिमाग से वो बोझ हट जाएगा कि हमारी शिक्षा व्यवस्था ठप पड़ी हुई है, शिक्षक नहीं है, शिक्षकों की कमी है, जिससे क्लासेज नहीं लग रही हैं। तो ये अतिथि शिक्षकों को रख रही हैं भाई, और इसका रखने का सबसे बड़ा रीज़न यही है, फंड नहीं है। आप अच्छे न्यूज़ चैनल से या कोई अच्छे यूट्यूबर से जुड़े होंगे तो आपको इसका ऑलरेडी पता होगा, अगर नहीं पता है तो मैं भी ये बता रहा हूँ। अब आपका जो वर्ग तीन वर्ग दो का नोटिफिकेशन है ना, इसमें भी आपको डिले देखने के लिए मिलेगा। जो न्यूज़ें आ रही हैं, जो न्यूज़ें चल रही हैं, ये सिर्फ कोर्स बेचने के लिए चल रही हैं, और मैं आपको बिल्कुल भी कोर्स बेचने का ऐसा कुछ भी चीज़ें नहीं बताता हूँ। मैं जो फैक्ट होता है उसी पर चर्चा करता हूँ, तो और जो आपके सामने है, ठीक है, जो आपके सामने दिखाई दे रहा है आपको, आप यहाँ पर देखिएगा, क्लियर है। तो आपका अब वर्ग दो वर्ग तीन का नोटिफिकेशन भी आपका डिले होगा, यानी कि अगस्त का बोला जा रहा था, अब ये सितंबर में आएगा, परीक्षा आपकी और डिले होगी, और डिले होगी, यानी कि अब कह नहीं सकते नवंबर दिसंबर अक्टूबर में भी आपका होने की संभावना है। तो ये फैक्ट है, आप खुद से देखिएगा, कमेंट मत कीजिएगा कि सर आप ऐसा वैसा बोल रहे हैं, जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को शेयर कर देना सभी अपने यार दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।